जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज की इस वीडियो में हम june 2021 के जो भी हमारे करंट अफेयर के सर्वश्रेष्ठ प्रश्न रहे हैं उन सभी प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। इसकी जो पीडीएफ फाइल है वह ऑलरेडी मैंने टेलीग्राम पर सेंड कर दिया है, तो टेलीग्राम पर बस आप सर्च करिएगा KV GuruJi, वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि मई 2021 में किस देश के द्वारा थ्री चाइल्ड पॉलिसी को लाने की घोषणा की गई? तो ये घोषणा कर दी है चाइना ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अब ध्यान रखिएगा कि अभी चीन में सातवीं जनगणना की रिपोर्ट आई थी जिसमें इन्होंने देखा कि इनके यहाँ पर जनसंख्या कम हो रही है, इसीलिए इन्होंने थ्री चाइल्ड पॉलिसी को लाने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, मई 2021 में प्रकाशित पुस्तक लैंग्वेज ऑफ ट्रूथ एसे 2003 टू 2020 इसके लेखक कौन हैं? तो इसे लिखा है मशहूर लेखक सलमान रुश्दी ने। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है, ध्यान रखेंगे कि सलमान रुश्दी के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है। अच्छा, सलमान रुश्दी की बात हुई है तो इनको मैन बुकर पुरस्कार भी मिल चुका है और इनकी जो बुक है मिडनाइट चिल्ड्रंस, इसी के लिए इनको मैन बुकर पुरस्कार मिला था। तो इसके बारे में ध्यान रखेंगे क्योंकि ये भी कई बार परीक्षाओं में पूछी जा चुकी है। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो नीचे आपको मेरी लिंक मिल जाएगी प्रोफाइल की, उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। इस महीने पूरे आपके लूसेंट जीके की सीरीज चलेगी जिसमें आपके बहुत सारे नए प्रश्न भी होंगे, तो उन सीरीज को भी आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा डेली साढ़े तीन बजे मेरी ग्रुप डी की एक क्लास होती है जो कि सिर्फ ग्रुप डी एग्जाम के लिए ही है, तो उसे भी आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि Unacademy जो कि हमारे देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, उसके ऊपर अगर आप लोग कोई भी सब्सक्रिप्शन परचेज करना चाहते हैं तो बस यूज करिएगा कोड KV10, इससे आपको मिलेगा 10% का Discount. इसके अलावा अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे तो फिर मेरी तरफ से आपको 10% का कैशबैक भी यहाँ पर सीधे आपके बैंक अकाउंट में दिया जाएगा। तो ये सारे बेनिफिट आप लोग अवेल कर सकते हैं, बस आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। और SSC कैटेगरी में हमारे जो भी नए बैच हैं उनकी शुरुआत आपके 30 जून से हो गई है। तो चाहे आपको सीएचएसएल एग्जाम की तैयारी करनी हो, सीजीएल की करनी हो, एमटीएस हो गया, तो इन सभी की तैयारी आप बेस्ट एजुकेटर के माध्यम से कर सकते हैं। बस आपको ऐप इंस्टॉल करके प्लस सब्सक्रिप्शन यहाँ पर परचेज करना होगा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में नैनो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर के द्वारा नैनो यूरिया लिक्विड विकसित किया गया, तो इसका मुख्यालय आपको कहाँ पर मिलेगा? तो इसका हेडक्वार्टर आपके है गुजरात में। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा गुजरात में आपको मिलेगा करोल और वहीं पर इसका यहाँ पर हेडक्वार्टर है।
अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस होता है हर साल मनाया जाता है 1 जून को, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट। और नीचे कमेंट में जरा आप बताइएगा कि हमारे देश में जो दुग्ध दिवस है वो आपका किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। इस बार का विषय क्या है? तो इस बार का विषय है sustainability in dairy sector with message around the environment, nutrition and socio economics, ये इस बार का विषय है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 2020-21 में हमारी ग्रोथ रेट कितनी रही है? तो ये रही है माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक star gazing the players in my life, इसके लेखक कौन है? तो इसे लिखा है बियर वाले बाबा, यानी कि जो हमारे राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के कोच हैं, नाम इनका है रवि शास्त्री। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो रवि शास्त्री जी के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है, नाम इसका है स्टार गेजिंग। अगला प्रश्न है कि भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष का जो पदभार है वो किसने ग्रहण किया? तो इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं टीवी नरेंद्रन, और इन्होंने स्थान किसका लिया है? तो इन्होंने यहाँ पर स्थान लिया है उदय कोटक का। अच्छा, रेखा एम मेनन के बारे में ध्यान रखिएगा, ये आपके नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। उदय शंकर की बात करते हैं तो ये हमारे फिक्की के इस समय अध्यक्ष हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए टीवी नरेंद्रन हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में प्रकाशित पुस्तक सावरकर ए कंटेस्टेड लीगेसी 1924 टू 1966 के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक को लिखा है विक्रम संपत ने। किसने लिखा है? विक्रम संपत के द्वारा लिखी गई ये पुस्तक है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब अगर आपको याद हो तो 2019 में भी हम लोगों ने पढ़ा था कि इनके द्वारा इसका भाग एक लिखा गया था, जिसका नाम था Savarkar echoes from a forgotten past. तो इसी का ये सेकंड एडिशन है, जिसको लिखा है मशहूर इतिहासकार विक्रम संपत ने। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोरोना वायरस का जो भारतीय वेरिएंट है इसका क्या नाम दिया गया? तो इसका नाम दिया गया है डेल्टा और कप्पा। क्या नाम है? डेल्टा और कप्पा इसका नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको याद रखना है कि जो नया वेरिएंट आपके यहाँ आया था उसका नाम डेल्टा और कप्पा दिया गया है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है अरुण कुमार मिश्रा की। किसकी? अरुण कुमार मिश्रा की। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। इसके पहले अध्यक्ष हैं रंगनाथ मिश्रा।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अंतरिम अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो यहाँ पर इसके अंतरिम अध्यक्ष बने हैं जेबी मोहपात्रा और इन्होंने प्रमोद चंद्र मोदी का स्थान लिया है। तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि असम राइफल के नए महानिदेशक का जो पदभार है ये किसने ग्रहण किया? तो इसके नए महानिदेशक बन गए हैं, नाम इनका है पी चंद्रन नायर। क्या नाम है? पी चंद्रन नायर इनका नाम है और इन्होंने सुखदीप सांगवान का स्थान लिया है। तो याद आपको ये भी रखना है कि असम राइफल हमारे यहाँ का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है, हेडक्वार्टर इसका आपको मिलेगा शिलोंग में। अगला प्रश्न है कि एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में संजीत कुमार ने कौन सा पदक जीता है? तो आपको याद ये रखना है कि इस प्रतियोगिता में हमने टोटल दो गोल्ड मेडल जीते, जिनमें से एक जीता संजीत कुमार ने, दूसरा यहाँ पर जीता है पूजा रानी ने। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। वैसे ये जो प्रतियोगिता है उसका आयोजन आपके यूएई के शहर दुबई में किया गया और भारत ने यहाँ पर टोटल जीते हैं पंद्रह मेडल, जिनमें दो हमारा गोल्ड है, पांच आपके सिल्वर रहे हैं और आठ यहाँ पे रहा है ब्रॉन्ज मेडल। अगला प्रश्न है कि आईसीसी के द्वारा वर्ष 2027 और 2031 के जो पुरुषों का क्रिकेट विश्व कप होगा इसमें कितनी टीमों को शामिल करने की घोषणा की गई? तो यहाँ पर 10 टीमें अभी तक खेलती थीं, लेकिन अब इनकी संख्या होगी 14। तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि 2027 और 31 में जो हमारा विश्व कप होगा इसमें तो 14 टीमें होंगी और जो हमारा 24 से 30 तक यहाँ पर टी ट्वेंटी विश्व कप होगा उसमें आपकी होंगी 20 टीमें। तो टीमें इसलिए बढ़ाई गई हैं क्योंकि ज़्यादा टीमों का मतलब है ज़्यादा पैसा। अगला प्रश्न है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कि इस साल इंटरनेशनल बुकर प्राइज से किसको सम्मानित किया गया? तो ये मिला है फ्रांस के डेविड डियोप को। किसे मिला? फ्रांस के डेविड डियोप को ये पुरस्कार मिला। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो इसके बारे में आप लोग याद रखेंगे। अच्छा, पुस्तक जिसके लिए इनको ये पुरस्कार मिला है उस पुस्तक का नाम है at night all blood is black. ये इस पुस्तक के लिए इनको मिला है, तो अच्छे से याद रखिएगा। फ्रांस के पहले व्यक्ति हैं जिनको अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है। अगला प्रश्न है कि एसडीजी इंडिया इंडेक्स के तीसरे संस्करण में कौन सा राज्य रहा है शीर्ष स्थान पर? तो शीर्ष पर यहाँ पर आ गया है आपका केरला। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। और आपको ध्यान रखना है कि यूटी की बात करते हैं तो इसमें चंडीगढ़ रहा है पहले स्थान पर। नीति आयोग के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई और 2019 की तुलना में हमारा जो यहाँ पर स्कोर है उसमें भी छः पॉइंट की वृद्धि हुई है, तो अब हम लोग 66 पॉइंट पर पहुंच गए हैं। अगला प्रश्न है कि माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाले एशिया के पहले नेत्रहीन व्यक्ति कौन बने? तो नाम इनका है झोंग होंग। ये आपके चाइना के हैं, तो पहले एशियाई व्यक्ति बन गए हैं जो कि ब्लाइंड हैं और इन्होंने एवरेस्ट की चढ़ाई कर ली है, तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय डेयरी फेडरेशन के बोर्ड में किस भारतीय को चुना गया? तो यहाँ पर चुने गए हैं आर एस सोढ़ी साहब। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये हैं आर एस सोढ़ी जो कि अमूल कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, इन्हीं को यहाँ पर चुना गया है। अगला प्रश्न है कि किस देश के डॉक्टर पैट्रिक अमोत विश्व स्वास्थ्य संगठन कार्यकारी बोर्ड के नए अध्यक्ष बन गए हैं? तो ये आपके हैं केन्या देश के। तो एक साल के लिए हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन इसके अध्यक्ष थे, तो उनका कार्यकाल समाप्त हुआ, अब बन गए हैं डॉक्टर पैट्रिक अमोथ। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में नासा ने किस ग्रह के लिए दो मिशन, एक का नाम है डाविंसी प्लस, दूसरे का नाम है वेरिटास, इसको लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ध्यान रखेंगे ये आपका मिशन होगा शुक्र के लिए। किसके? वीनस प्लैनेट के लिए ये मिशन होगा। अच्छा, भारत ने भी कहा है कि हम भी लॉन्च करेंगे शुक्र के लिए मिशन, तो भारत 2025 में लॉन्च करेगा। और ध्यान रखिएगा इसको भारत यहाँ पर फ्रांस के साथ में मिलकर के लॉन्च करेगा, तो डी होगा इसका करेक्ट। ये सारी डिटेल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी द एशिया विश्वविद्यालय रैंकिंग 2021 में भारत का कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? तो अच्छे से याद रखिएगा ये हमारा है आई I S C Bengaluru, यानी कि Indian Institute of Science Bengaluru यहाँ पर रहा है भारतीय संस्थानों में पहले स्थान पर। अगर पूछा जाए कि एशिया में सबसे बेहतर संस्थान कौन है, तो वो भैया है चाइना का। क्या नाम है उसका? उसका नाम है सिंगुआ। तो आईआईटी बेंगलुरु हमारे पूरे एशिया में रहा है सैंतीसवें स्थान पे, जबकि भारत में यह है पहले स्थान पर। अगला प्रश्न है कि किस देश के पूर्व राष्ट्रपति व प्रधानमंत्री अनिरुद्ध जगन्नाथ का भी हो गया है निधन? तो ये हमारे मॉरिशस देश के थे। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे मॉरिशस के आपके पूर्व राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री थे अनिरुद्ध जगन्नाथ, इनका अभी हो गया है निधन। अगला प्रश्न है कि 5 जून को प्रत्येक वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो पहली बार यह दिवस कब मनाया गया था? तो पहली बार यह दिवस हुआ था 1974 में। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो 5 जून को हर साल यह दिवस मनाया जाता है। इस बार का विषय क्या है? तो री इमेजिन, रिक्रिएट और रिस्टोर, ये इस बार का विषय रहा है। हर साल एक देश यहाँ पर मेजबान देश होता है, यानी कि होस्ट कंट्री होता है, और इस बार का होस्ट कौन है? तो ये है नल्ला पाकिस्तान। अगला प्रश्न है कि भारतीय नौसेना का जो हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण पोत है जिसका नाम है संध्यक, तो इसको कहाँ पर किया गया है डीकमीशन? तो इसे डीकमीशन किया गया अभी आपके विशाखापट्टनम में। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो लगभग 40 सालों तक इसने हमारे देश की सेवा की थी और अब उसके बाद में इसे कर दिया गया है डीकमीशन। अगला प्रश्न है कि किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा सेग प्रोग्राम और पोर्टल को यहाँ पर लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है हमारे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावरचंद गहलोत ने। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। सेग का मतलब क्या है? तो इसका मतलब है senior care ageing growth engine, तो ये इसका पूरा नाम है और इसी को अभी लॉन्च किया थावरचंद गहलोत ने।
अगला प्रश्न है कि किस देश के द्वारा कृत्रिम सूर्य का परीक्षण किया गया? तो इसका परीक्षण किया है चाइना ने। किसने किया? चाइना ने किया। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि चाइना के द्वारा तीन कृत्रिम सूर्य बनाए जा रहे हैं, जिनमें आपका पहला था एच एल टू एम टोकामैक, इसका परीक्षण इन्होंने 2020 में ही किया था। अभी जिसका किया है इसका नाम है ईस्ट, यानी कि experimental advance super computing tokamak, और एक इनके द्वारा और बनाया जा रहा है जिसका नाम है S L two M reactor. तो ये सारे आपके नाभिकीय संलयन पर आधारित हैं और इसी का भी परीक्षण किया है। अगला प्रश्न है कि किस स्पेस एजेंसी के द्वारा साइबर टू इंस्ट्रूमेंट लॉन्च किया जाएगा? तो ये जो है इसे लॉन्च करेगी यहाँ पर नासा। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो इसके माध्यम से जो हमारे ब्रह्मांड में तारों की संख्या है उसको काउंट करेगा नासा। साइबर का मतलब है कॉस्मिक इंफ्रारेड बैकग्राउंड एक्सपेरिमेंट। अगला प्रश्न है कि एक राष्ट्र एक मानक के अंतर्गत स्टैंडर्ड डेवलपिंग ऑर्गेनाइजेशन घोषित होने वाला देश का पहला संस्थान कौन बना? तो नाम इसका है आर डी एस ओ। क्या नाम है? आर डी एस ओ। हमारे रेलवे के अधीन ये एक संस्थान है और इसी को अभी तीन सालों के लिए मान्यता दी गई है बी आई एस के द्वारा। अगला प्रश्न है कि पाँच जून 2021 को पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किस शहर से ई हंड्रेड पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया? तो ये जो पायलट प्रोजेक्ट है इसको अभी लॉन्च किया गया है पुणे से। कहाँ से? पुणे से लॉन्च किया गया। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। इसका मतलब क्या है? तो सिंपल से याद रखिएगा कि हमारे पूरे देश में एथेनॉल का जो उत्पादन है उसको बढ़ाने के लिए और इसके वितरण के लिए बेहतर नेटवर्क बनाया जाए, उसके लिए यहाँ पर शुरुआत की गई है। और भारत ने यह टारगेट रखा है कि 20% एथेनॉल हम लोग 2025 तक मिला देंगे पेट्रोल में। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस होता है आपका 7 जून को। कब होता है? 7 जून को। तो ऑप्शन यहाँ पर सी आपका हो जाएगा करेक्ट। और आपको याद रखना है कि इस बार का विषय है safe food today for healthy tomorrow, यानी कि अगर आप अच्छा भोजन खाएंगे तो आप भविष्य में रहेंगे स्वस्थ। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो हमारा दिवस है ये हर साल होता है 8 जून को, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। और इस बार का विषय क्या है? तो इस बार का विषय है the ocean life and livelihood. अच्छा, दो दो हमारे दिवस इसी से जुड़े हुए हैं, जैसे कि एक है राष्ट्रीय समुद्री दिवस, ये हम लोग 5 अप्रैल को मनाते हैं, और एक है विश्व समुद्री दिवस जिसको हम लोग 24 सितंबर को मनाते हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी the state of India's environment report 2021 में हमारा देश किस स्थान पर रहा है? तो हम लोग इस रिपोर्ट में रहे हैं 117वें स्थान पर। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो अच्छे से याद रखिएगा, state of India environment report में हम रहे हैं 117वें स्थान पर। तो जो हमारे संयुक्त राष्ट्र के 17 एसडीजी गोल हैं उन्हीं के आधार पर इसको जारी किया गया है।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में स्विफ्ट जीपीआई इंस्टेंट फैसिलिटी शुरू करने वाला हमारे देश का पहला बैंक कौन बन गया है? तो पहला बैंक बन गया है आईसीआईसीआई बैंक। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, स्विफ्ट जीपीआई इंस्टेंट फैसिलिटी को शुरू करने वाला पहला बैंक है आईसीआईसीआई बैंक। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में भारत के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसको यहाँ पर नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति हो गई है अरुण अनूप चंद्र पांडे की। किसकी? अनूप चंद्र पांडे की। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखेंगे आप लोग कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन होता है इसमें आपको टोटल मिलेंगे तीन मेंबर। एक हमारे होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो इसमें होते हैं इलेक्शन कमिश्नर। तो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुशील कुमार और दो जो अन्य चुनाव आयुक्त हैं इनमें से एक आपके होंगे अनूप कुमार पांडे और दूसरे हैं राजीव कुमार। अगला प्रश्न है कि एनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स 2020-21 में कौन सा राज्य रहा है शीर्ष पर? तो इसमें शीर्ष पर आ गया है मध्य प्रदेश। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। उड़ीसा इसमें दूसरे स्थान पर रहा और हिमाचल प्रदेश रहा है तीसरे स्थान पर। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक द बेंच के लेखक कौन है? तो काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है, ध्यान रखिएगा जो आपकी शाही रही है शाही परिवार से मेगन मॉर्कल, इनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य की सरकार के द्वारा दिहिंग पटकई को एक नेशनल पार्क के रूप में अधिसूचित किया गया? तो इसकी अधिसूचना यहाँ पर जारी की है असम की सरकार ने, यानी कि हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। और इसी के साथ में असम राज्य में अब जो राष्ट्रीय पार्क हैं उनकी संख्या हो जाएगी सात। अभी मैंने आपको बताया ही था कि इससे पहले इनकी सरकार के द्वारा जो रायमोना है उसको छठे नेशनल पार्क के रूप में डिक्लेयर किया गया और सातवां यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा? दिहिंग पटकई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा ग्यारह हैं, अंडमान में आपके नौ नेशनल पार्क हैं और तीसरे पे आ जाएगा इसमें असम। बाकी ये सारे आप देख सकते हैं, मानस हो गया, ओरांग है, फिर आपका नामेरी है, उसके बाद में काजीरंगा है और ऊपर आपको मिलेगा डिब्रू सैखोवा। अगला प्रश्न है कि विश्व के पहले देश के रूप में किसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता दी? यानी कि यहाँ पर अब आप खरीदारी बिटकॉइन में कर सकते हैं। देश का नाम है अल सल्वाडोर। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अल सल्वाडोर की बात करते हैं तो इसकी जो राजधानी है वो सैन सल्वाडोर में है। बिल्कुल आपको लैटिन अमेरिका में ये देश देखने को मिलेगा और ध्यान रखिएगा इसी के द्वारा बिटकॉइन को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता दी गई है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के छिहत्तरवें सत्र के लिए किसको यहाँ पर सेफ डी कैबिनेट चुना गया? तो यहाँ पर चुने गए हैं के नागराज नायडू। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को यहाँ पर यह भी ध्यान रखना है कि जो संयुक्त राष्ट्र की छिहत्तरवीं महासभा होगी उसके लिए जो नए अध्यक्ष हैं उनका नाम है अब्दुल्ला शाहिद। तो ये आपके नए अध्यक्ष बने हैं और इन्हीं के द्वारा भारत के के नागराज रेड्डी को यहाँ पर सेफ डी कैबिनेट के रूप में नियुक्त किया गया।
अगला प्रश्न है कि सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन हुआ है यूके में। कहाँ पर? यूके में आयोजन हुआ। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, थीम भी आपको याद रखना है, तो इसका विषय रहा बिल्ड बैक बेटर। क्या रहा है? बिल्ड बैक बेटर इसका विषय रहा है। और इसमें हमारे जो पीएम है नरेंद्र मोदी साहब, वो भी वर्चुअल तरीके से शामिल हुए थे। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी वर्ल्ड बेस्ट बैंक 2021 सूचकांक में कौन सा बैंक रहा है शीर्ष पर? तो इस बैंक का नाम है डीबीएस बैंक। क्या नाम है? डीबीएस बैंक इसका नाम है। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। डीबीएस बैंक के बारे में ध्यान रखेंगे कि ये सिंगापुर का सबसे, अ, सिंगापुर का ये बैंक है जो कि पहले पे रहा। हमारे यहाँ केरल में जो सीएसबी है वो दूसरे स्थान पे रहा और आईसीआईसीआई रहा है तीसरे स्थान पर। अगला प्रश्न है कि व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम के नए महासचिव कौन नियुक्त किए गए? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है रेबेका ग्रीनस्पैन की। ये हमारे कोस्टारिका देश की हैं और पहली महिला बनी है जो कि अंकटाड की यहाँ पर बन गई है महासचिव। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे कि नगोजो ओकोंजो इवेला ये डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की महानिदेशक हैं। नजहत शमीम की बात करते हैं तो ये इसी साल United Nation Human Right Commission की बनी है। और अब्दुल्ला शाहिद के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि ये हमारे संयुक्त राष्ट्र की छिहत्तरवीं महासभा के नए अध्यक्ष बने हैं। अगला प्रश्न है कि पुलित्जर पुरस्कारों के अंतर्गत जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या की रिकॉर्डिंग के लिए किसको यहाँ पर स्पेशल साइटेशन अवार्ड दिया गया? यानी कि जॉर्ज फ्लॉयड की जो हत्या हुई थी अमेरिका में, जिसके बाद में ये मूवमेंट चला था आई कांट ब्रीद, तो उसी की रिकॉर्डिंग की थी यहाँ पर डार्नेला फ्रेजियर ने। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं डार्नेला फ्रेजियर को, जिनको ये पुरस्कार यहाँ पर दिया गया। अच्छा, पब्लिक सर्विस के लिए न्यूयॉर्क टाइम को यहाँ पर अवार्ड मिला है। भारतीय अगर आपसे पूछा जाए कि पहले भारतीय कौन है जिनको मिला है, तो उनका नाम है गोविंद बिहारी लाल, इनको 1937 में यह पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस स्पेस एजेंसी के द्वारा शुक्र ग्रह के लिए इनविजन मिशन लॉन्च करने की घोषणा की गई? तो ये घोषणा यहाँ पर कर दी है यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। और एरियन 6 रॉकेट के द्वारा ये लोग लॉन्च करेंगे और इसी की घोषणा भी यूरोपीय स्पेस एजेंसी ने की है। अगला प्रश्न है कि भारत किस देश से 3 मल्टी हेलीकॉप्टर 60 रोमियो को यहाँ पर खरीदेगा? तो ये हम लोग खरीद रहे हैं अमेरिका से। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि अमेरिका की लॉकहीड मार्टिन कंपनी इसको बना रही है और जो इसका पहला बैच होगा वो हमको जुलाई में प्राप्त हो जाएगा। वैसे हमने टोटल 24 रोमियो हेलीकॉप्टर के लिए समझौता किया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किसे एशिया प्रशांत उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये आपके वही अमूल कंपनी वाले हैं जिनका नाम है आर एस सोढ़ी। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, दो नाम आपको और दिख रहे होंगे, हेमंत कुमार पांडे, तो ध्यान रखेंगे डीआरडीओ के द्वारा इनको साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला। और बीके यादव की बात करते हैं तो ये हमारे रेलवे बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष रहे थे, इनको इस साल इमिनेंट इंजीनियर पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के लिए पुलित्जर पुरस्कारों में इंटरनेशनल रिपोर्टिंग की श्रेणी में किसको यहाँ पर पुरस्कृत किया गया है? तो ये हमारे भारतीय मूल की हैं, नाम है मेघा राजगोपालन। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा हमारे भारतीय मूल की एक पत्रकार और हैं जिनका नाम है नील बेदी, तो इनको भी लोकल रिपोर्टिंग के लिए पुरस्कृत किया गया। अगला प्रश्न है कि फ्रेंच ओपन की महिला एकल का जो खिताब है वो किस खिलाड़ी ने जीता है? तो इसे जीत लिया बारबीरा क्रेजिकोवा ने। किसने? बारबोरा क्रेजिकोवा ने यह पुरस्कार जीता। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो चेक रिपब्लिक की ये खिलाड़ी हैं और इन्होंने ये पुरस्कार जीता है। रूस की हैं अनास्तासिया, जिनको इन्होंने यहाँ पर हरा करके पहली बार इस खिताब को जीता है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जो फ्रेंच ओपन के पुरुष एकल का खिताब है ये किसने जीत लिया? तो इसे जीता है यहाँ पर रोजर फेडरर, सॉरी नोवाक जोकोविच ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे नोवाक जोकोविच ने दूसरी बार यहाँ पर फ्रेंच ओपन का खिताब जीता है और इन्होंने ग्रीस के स्टेफानोस सिटपिटास को यहाँ पर फाइनल मुकाबले में हरा दिया। टोटल इनके जो ग्रैंड स्लैम हो गए इनकी संख्या हो गई है 19, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किसके द्वारा लिखित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड का प्रकाशन किया जाएगा? तो इसे लिखा है हमारे भारत रत्न और नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन साहब ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पोलैंड रैंकिंग सीरीज में विनेश फोगाट ने कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने यहाँ पर जीता है गोल्ड मेडल। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। तो याद रखिएगा ये अभी आपका खेला गया और इसमें विनेश फोगाट ने जीता है गोल्ड मेडल। अच्छा, रवि कुमार दाहिया के बारे में ध्यान रखिएगा, इन्होंने यहाँ पर सिल्वर मेडल जीता है। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस होता है हर साल 14 जून को, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। इस बार का विषय क्या है? तो इस बार का विषय है give blood and keep the world waiting, ये इस बार का विषय रहा है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में बायोटेक्नोलॉजी कंपनी माई लैब ने किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो इन्होंने ब्रांड एम्बेसडर बना दिया यहाँ पर अभिनेता अक्षय कुमार को। अक्षय कुमार को बनाया, क्रिकेटर नहीं है, ये आपके एक्टर हैं। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे आप लोग, माई लैब हमारे देश की वह कंपनी है जिसके द्वारा कोविड नाइन्टीन के स्व परीक्षण के लिए पहली किट बनाई गई है कोविड सेल्फ, और इसी के एडवर्टाइज के लिए अक्षय कुमार इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अगला प्रश्न है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कि किस खिलाड़ी को आईसीसी के द्वारा हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया? तो टोटल आपके 10 खिलाड़ी शामिल हुए हैं। हमारे देश से इसमें शामिल हुए हैं बीनू मांकड़। कौन है? बीनू मांकड़ हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान आपको ये रखना है कि बीनू मांकड़ हमारे देश के यहाँ पर सातवें खिलाड़ी हैं जिनको आईसीसी के द्वारा यहाँ पर हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में नफ्ताली बेनेट किस देश के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो ये बने हैं इजराइल देश के। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। इजराइल वैसे भी आपका बहुत चर्चा में रहता है, तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा कि बेंजामिन नेतन्याहू के स्थान पर ये यहाँ के तेरहवें पीएम बन गए हैं। इजराइल की बात करते हैं तो राजधानी जेरूसलेम में है और मुद्रा यहाँ की है सेकेल। अगला प्रश्न है कि प्रसिद्ध रजा पर्वा या मिथुन संक्रांति का जो त्यौहार है ये किस दिन मनाया जाता है? तो ये त्यौहार हर साल होता है आपके उड़ीसा में। कहाँ पर? उड़ीसा में मनाया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। टोटल तीन दिनों तक ये त्यौहार मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा जो पहला दिन होता है इसे पहली रजा कहा जाता है, दूसरे दिन को मिथुन संक्रांति, तीसरे दिन को भुदाहा या बांसी राजा कहा जाता है और तीन दिनों का यह त्यौहार होता है जो कि उड़ीसा में आपके मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जीएसटी परिषद की चौवालीसवीं बैठक में कोविड टेस्ट किट, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और ऑक्सीमीटर पर जीएसटी की जो दर है ये कितने प्रतिशत निर्धारित की गई? तो ये आपकी होगी पाँच परसेंट। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। आप सभी को ये पता होना चाहिए कि जीएसटी काउंसिल के जो तिरालीसवीं बैठक हुई थी उसके दौरान यहाँ पर एक समिति बनाई गई थी जिसमें आपके आठ मेंबर थे। कोनराड संगमा जो कि मेघालय के सीएम हैं वह इस समिति के आपके अध्यक्ष रहे थे और इन्हीं को ये रिकमेंडेशन देना था कि कैसे यहाँ पर जीएसटी का दर आपके कोविड नाइन्टीन से जुड़ी हुई चीज़ों के ऊपर होगा, तो इनके ऊपर पाँच परसेंट जीएसटी रखी गई है। बी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश में नाटो सदस्यों के शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो नाटो का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में और वहीं पर इसका शिखर सम्मेलन हुआ है। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। नाटो की अगर हम लोग बात करते हैं तो चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को स्थापना हुई थी। ब्रसेल्स में आपको इसका मुख्यालय मिलेगा और इसके जो सदस्य देश हैं उनकी संख्या है तीस। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विश्व मरुस्थलीकरण व सूखा रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये होता है हर साल सत्रह जून को। कब होता है? सत्रह जून को मनाया जाता है। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। इस बार का विषय क्या है? तो restoration, land recover, we build back better with healthy land, ये इस बार का विषय रहा है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी विश्व प्रतिस्पर्धात्मक इंडेक्स में हमारा देश किस स्थान पर रहा है? तो हम लोग इसमें आ गए हैं तिरालीसवें स्थान पे। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा आपका करेक्ट। तो पहले आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो हमारी रिपोर्ट है इसको जारी किया आईएमडी ने, यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट ने जारी किया। टोटल चौंसठ देशों के आधार पर इसको जारी किया गया। स्विट्जरलैंड यहाँ पर रहा है आपका पहले स्थान पर और हम यहाँ पर आ गए हैं तिरालीसवें स्थान पे। पहले भी हम लोग तिरालीसवें स्थान पे ही रहे थे। अगला प्रश्न है कि पीएम ने किस देश में आयोजित वीवा टेक के पांचवें संस्करण को वर्चुअली संबोधित किया है? तो इसका आयोजन किया गया फ्रांस में। कहाँ पर? फ्रांस में इसका आयोजन हुआ है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो अच्छे से याद रखिएगा कि फ्रांस की राजधानी पेरिस में आयोजन हुआ और PM Modi guest of honour के रूप में यहाँ पर आमंत्रित थे और वे यहाँ पर इसमें शामिल हुए हैं।
अगला प्रश्न है कि किस आईआईटी संस्थान के द्वारा ब्रिक्स नेटवर्क विश्वविद्यालय सम्मेलन की मेजबानी की गई? तो इसकी मेजबानी की है आईआईटी बॉम्बे ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, तीन दिवसीय ये सम्मेलन था, विषय इसका रहा है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी और इस साल यानी कि 2021 में हमारा देश भारत इसका अध्यक्ष देश है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में आयोजित यूनाइटेड नेशन ट्रेड फोरम 2021 में हमारे देश की तरफ से कौन शामिल हुआ? तो ट्रेड का फोरम था, तो हमारे जो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं यानी कि पीयूष गोयल साहब, वे इसमें शामिल हुए थे। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। विषय इसका क्या रहा इस साल? तो इस साल विषय रहा है towards a green and inclusive recovery, ये इसका विषय रहा है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी वैश्विक शांति सूचकांक में हमारा देश किस स्थान पर रहा है? तो हम इसमें रहे हैं 135वें स्थान पे। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। और आपको याद रखना है कि institute for economic and peace जो कि ऑस्ट्रेलिया का एक संस्थान है, उसके द्वारा एक देशों के आधार पर यहाँ पर इसे जारी किया गया और भारत यहाँ पर दो स्थान ऊपर आ गया है, यानी कि इससे पहले हम एक सौ सैंतीसवें स्थान पे थे, अब 135वें स्थान पे पहुंच गए हैं। आइसलैंड यहाँ पर पहले स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 के अंत तक किस स्पेस एजेंसी ने लकड़ी के सैटेलाइट को लॉन्च करने की घोषणा की? अब देखिए, इससे पहले कहा था जापान ने, लेकिन जापान ने ये कहा था कि हम लोग लॉन्च करेंगे 2023 तक, लेकिन अब यहाँ पर यूरोपीय स्पेस एजेंसी के द्वारा ये कहा गया है कि हम लोग 2021 के अंत तक ही लकड़ी के सैटेलाइट को लॉन्च कर देंगे। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी सतत विकास रिपोर्ट 2021 में हमारा देश किस स्थान पर रहा है? तो हम इसमें रहे हैं पहले एक सौ बीसवें स्थान पर। किस पे? 120वें स्थान पर, यानी कि ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब रिपोर्ट थोड़ा सा ध्यान से याद रखिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क के द्वारा इसको जारी किया गया, हम 120वें पे रहे हैं और फिनलैंड यहाँ पर आपका पहले स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जो केंद्रीय कैबिनेट है उसने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को अलग-अलग कितने कंपनियों में पुनर्गठित करने की घोषणा की है? तो इन्होंने कहा है टोटल हम सात कंपनियों में इसे विभाजित कर देंगे। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड के बारे में आपको जरूर याद रखना है, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा कोलकाता में और 1712 में इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में प्रकाशित होने वाले पुस्तक the nutmeg's curse paradise for a planet in crisis के लेखक कौन है? तो इसे लिखा है अमिताभ घोष साहब ने। किसने लिखा है? अमिताभ घोष साहब, जिनको चौवनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अंग्रेजी भाषा की ये पहले लेखक हैं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला हुआ है। इन्हीं के द्वारा लिखी गई पुस्तक है द नटमेग्स कर्स, ये इसका नाम है।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार स्विस बैंकों में जो जमा धन है उसके मामले में हम किस स्थान पर पहुंच गए हैं? तो हम आ गए हैं इक्यावनवें स्थान पर। ध्यान रखिएगा कि अभी तक जो आपको 15-15 लाख रुपए मिलने वाले थे, आने वाले चुनाव में वो आपके हो जाएंगे 45 लाख रुपए। क्यों होंगे 45? क्योंकि यहाँ पर जो आपके काला धन जमा हुए हैं उसमें 3 गुना की वृद्धि हुई है। तो 15 लाख हमको मिलने वाले थे पहले, उसके अनुसार अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आपका धन हो गया है 45 लाख। और ध्यान रखिएगा जब आपको मिले तो आप इस पर इंटरेस्ट भी जरूर लीजिएगा। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। बाकी यूके पहले पे है और अमेरिका रहा है दूसरे स्थान पर। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रसिद्ध धावक मिल्खा सिंह का निधन हुआ, तो वह किस ओलंपिक खेल में 400 मीटर की दौड़ में चौथे स्थान पर रहे हैं? तो ये आपके रहे रोम वाले ओलंपिक में। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा 1958 और उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों में इन्होंने 4 स्वर्ण पदक जीते। उन्नीस सौ अट्ठावन के राष्ट्रमंडल खेल में भी इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। इनको हम लोग फ्लाइंग सिख के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इनकी वाइफ का नाम है निर्मल मिल्खा सिंह, उनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। वे हमारे वॉलीबॉल के खिलाड़ी थीं और इनके बेटे हैं जीयू मिल्खा सिंह, जो कि आपके गोल्फ के खिलाड़ी हैं। तो ये सारे प्रश्न आपके ऑलरेडी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, तो याद रखेंगे इनके बारे में। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में इब्राहिम रईसी किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए? तो ये बने हैं ईरान देश के नए राष्ट्रपति। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी हो जाएगा करेक्ट। स्थान किसका लेंगे? तो हसन रूहानी का ये स्थान लेंगे। और ध्यान रखिएगा ईरान की राजधानी तेहरान में है और यहाँ की मुद्रा है रियाल। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में भारतीय नौसेना और यूरोपीय संघ की नौसेना के बीच I N यूनाफॉर ये नाम का जो संयुक्त अभ्यास है ये कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये आपका हुआ अदन की खाड़ी में। कहाँ पर? अदन की खाड़ी में हुआ। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये है गल्फ ऑफ एडन जहां पर इसका आयोजन किया गया। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी वैश्विक शांति सूचकांक में हमारा देश किस स्थान पर रहा? तो ये हम लोग कर ही चुके हैं, तो ध्यान रखिएगा। अच्छा ये भी हमने करवा दिया। चलिए सतत विकास रिपोर्ट, अच्छा ये भी हम लोग कर चुके हैं। अच्छा पीडीएफ मुझे लगता है गलत आ गया। जून 2021 में किसे यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है सुमिता मित्रा को। किसे मिला है? सुमिता मित्रा को मिला है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो भारतीय मूल की अमेरिकी वैज्ञानिक है सुमिता मित्रा और इनको भी यूरोपियन पेटेंट ऑफिस के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योगा डे कब होता है? आसान सा प्रश्न है, तो 21 जून को होता है। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। और इस बार का विषय है yoga for a well being. ध्यान रखिएगा 2014 में भारत के प्रस्ताव पर संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा घोषणा हुई थी और 2015 में पहली बार यह दिवस हमारा मनाया गया था।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में विश्व बैंक आईएमएफ के द्वारा गठित उच्च स्तरीय सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में किसे नामित किया गया? तो यहाँ पर नामित किए गए हैं मोंटेक सिंह आहलूवालिया। क्या नाम है? मोंटेक सिंह आहलूवालिया, जो कि हमारे योजना आयोग के आखिरी उपाध्यक्ष रहे थे, इन्हीं को अभी नामित किया गया है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस देश में विश्व का जो तीसरा सबसे बड़ा हीरा है इसकी खोज हुई है? तो इसकी खोज हुई है बोत्सवाना में। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो याद रखिएगा कि जो बोत्सवाना है ये आपके अफ्रीका कॉन्टिनेंट का एक देश है और यहीं पर इस हीरे की अभी खोज हुई है। सबसे बड़ा हीरा कौन सा है? तो 1905 में दक्षिण अफ्रीका में खोजा गया था, 3106 कैरेट का था और कलिकन पत्थर इसका नाम रखा गया था। 2015 में आपके बोत्सवाना में दूसरा सबसे बड़ा हीरा खोजा गया जो कि 1109 कैरेट का था, नाम इसका रखा गया लुकारा डायमंड। और अभी ये जो हीरा खोजा गया है ये आपका एक हज़ार अट्ठानवे कैरेट का है और ये बोत्सवाना में ही खोजा गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत 2020 में एफडीआई प्राप्तकर्ता देशों की सूची में किस स्थान पर रहा है? तो हम यहाँ पर हैं पांचवें स्थान पर। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, हम आ गए हैं पांचवें स्थान पे। सबसे ज़्यादा जो एफडीआई है वो आपके अमेरिका को मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। दूसरे स्थान पर यहाँ पर चाइना रहा है। अच्छा, और अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा एफडीआई हमको किससे मिलता है, तो वो हमको सिंगापुर से मिलता है। यूएसए आपका दूसरे स्थान पे है। और इस साल जो आपका वैश्विक एफडीआई का फ्लो है उसमें 0.5 ट्रिलियन डॉलर की कमी आई है, यानी कि पहले 1.5 ट्रिलियन डॉलर होता था जो कि अब 1 ट्रिलियन डॉलर यहाँ पर हो गया है। अगला प्रश्न है कि टोक्यो ओलंपिक 2021 में पहले ट्रांसजेंडर के रूप में शामिल होने वाले लॉरेल हबर्ड किस देश के खिलाड़ी हैं? तो इनकी अगर हम बात करते हैं, न्यूजीलैंड के ये खिलाड़ी हैं, वेट लिफ्टर हैं। 2012 में इन्होंने अपना जेंडर चेंज करवाया था और उसके बाद में अब इस साल ओलंपिक में ये क्वालिफाई करेंगे महिला कैटेगरी में, तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में प्रकाशित होने वाली पुस्तक the seven sense of being a mother, इसकी लेखिका कौन है? तो इसको यहाँ पर लिखा है ताहिरा कश्यप ने। किसने? ताहिरा कश्यप के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे, ताहिरा कश्यप ने पिछले साल भी एक पुस्तक लिखी थी twelve commandments being a women, और अब इनके द्वारा ये दूसरी पुस्तक लिखी जा रही है जिसका नाम है the seven sense of a being a mother. अगला प्रश्न है कि जून 2021 में चीन ने सेंजाओ 12 ह्यूमन मिशन के अंतर्गत कितने एस्ट्रोनॉट को स्पेस के लिए लॉन्च किया? तो इनके द्वारा टोटल यहाँ पर तीन एस्ट्रोनॉट को लॉन्च किया गया है, तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छे से याद रखिएगा कि तीन एस्ट्रोनॉट लॉन्च हुए हैं, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय के मुख्य अभियोजक यानी कि चीफ प्रोसिक्यूटर के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो करीम खान की नियुक्ति हुई है। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान आपको ये रखना है कि आईसीजे जो हमारा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस और जो हमारा आईसीसी है दोनों का ही हेडक्वार्टर आपको मिलेगा द हेग में। आईसीसी का मतलब यहाँ पर क्या हो गया? अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में तड़ांग मीनू को किस खेल संगठन के कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया? तो ये आपकी बन गई है ए आई बी ए की, यानी कि इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो अरुणाचल प्रदेश के तड़ांग मीनू जो कि यहाँ पर इसकी सदस्य नियुक्त की गई हैं। अगला प्रश्न है कि पहले विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में न्यूजीलैंड ने भारत को कितने विकेट से हरा दिया? तो इसमें भारत हारा है आठ विकेट से। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अब ये प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा, आपसे पूछा क्या जाएगा वो थोड़ा सा ध्यान रखिए। देखिए कुल यहाँ पर जो आपकी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप हुई है इसमें खेले गए इकसठ मैच, 2019 में ये शुरू हुआ था। फाइनल मुकाबला जो है वह आपके इंग्लैंड के रोज बाउल में खेला गया और इसमें भारत को आठ विकेट से मिली है हार। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाया? तो मार्नस लेबुशेन ने बनाया है जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। मैन ऑफ द मैच कौन रहे हैं? तो काइली जेमसन रहे हैं। और इस पूरे टूर्नामेंट में जो सबसे ज़्यादा विकेट लिया है वह है रविचंद्रन अश्विन। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में भारत के किस राज्य में विश्व का जो पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबड़ का पौधा है इसको लगाया गया है? तो ये लगाया गया असम में। ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। असम में इस पौधे को लगाया गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी सदी के परोपकारी व्यक्तियों की सूची में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो शीर्ष स्थान मिला है यहाँ पर जमशेद जी टाटा को। किसे मिला? जमशेद जी टाटा को। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखेंगे जमशेद जी टाटा यहाँ पर पहले स्थान पे हैं और बिल और मेलिंडा गेट्स यहाँ पर दूसरे स्थान पे रहे हैं। हमारे भारत के एक व्यक्ति और हैं जो कि इसमें शामिल रहे, उनका नाम है अजीम प्रेमजी। विप्रो कंपनी के हमारे अजीम प्रेमजी हैं जो कि ओवरऑल बारहवें स्थान पे रहे हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस देश ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस के फ्रेमवर्क समझौते पर पंचानवे देश के रूप में हस्ताक्षर किया है? तो ये हस्ताक्षर किया अभी आपके डेनमार्क ने। चौरानबेवें देश के रूप में यहाँ पर हस्ताक्षर किया था इटली ने और अब आपका डेनमार्क बन गया है पंचानबेवें नंबर का देश। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे आईएसए इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको हरियाणा के गुरुग्राम में मिलेगा। अजय माथुर अभी इसी साल इसके नए आपके महानिदेशक बने हैं। अगला प्रश्न है कि किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा भारतीय ओलंपिक टीम के लिए आधिकारिक थीम सॉन्ग लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया हमारे खेल और युवा मामलों के मंत्री किरण रिजिजू ने। परीक्षा में आपसे क्या पूछा जाएगा? इस गाने का नाम पूछा जा सकता है। तो लक्ष्य तेरा सामने है, ये इसका नाम है और इस गीत को गाया है मोहित चौहान ने। ये आपको जरूर याद रखना है कि मोहित चौहान के द्वारा ये गाना गाया गया है।
अगला प्रश्न है कि माववा सूदन किस राज्य यूटी से भारत की पहली महिला फाइटर बनी है? तो ये आपकी बन गई हैं ऑप्शन नंबर बी से, यानी कि जम्मू और कश्मीर से। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, पहली आपकी महिला फाइटर पायलट कौन है? तो इनका नाम है अवनी चतुर्वेदी और ये हमारी टोटल बारहवीं है, जम्मू कश्मीर की है ये पहली। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है कर्णम मल्लेश्वरी की। याद रखिएगा 2000 में जो आपके ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने वेट लिफ्टिंग में जीता था कांस्य पदक और ये अब आपके दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की पहली कुलपति बन गई हैं। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निर्भय क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया, इसकी मारक क्षमता कितनी है? तो 1500 किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है। ये हमारा एक सबसोनिक मिसाइल है, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। और इसके बारे में ध्यान रखिएगा कि डीआरडीओ के द्वारा इसे विकसित किया गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य की सरकार ने जनजातीय किसानों के लिए एग्रीकल्चरल डाइवर्सिफिकेशन स्कीम 2021 को लॉन्च किया? तो इसे यहाँ पर लॉन्च कर दिया है गुजरात की सरकार ने। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो इसके अंतर्गत जो भी हमारे जनजातीय क्षेत्रों में रहने वाले किसान वगैरह हैं उनको कुछ खेती से जुड़ी हुई चीज़ों को वितरित किया जाएगा और इसी के लिए गुजरात की सरकार ने इसे लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक इट्स ए वंडरफुल लाइफ इसके लेखक कौन है? तो इसे लिखा है हमारे भारत के मशहूर लेखक रस्किन बॉन्ड ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी यहाँ पर होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश में ड्रैगन मैन के खोपड़ी की खोज हुई है? तो इसकी जो खोपड़ी है वह 1,40,000 वर्ष पुरानी है और इसकी खोज हुई है अभी चाइना में। कहाँ पर? चाइना में इसकी खोज हुई। तो चाइना में आपको मिलेगी ब्लैक ड्रैगन नदी, तो इसी के किनारे खोज होने के कारण ड्रैगन मैन इसका नाम दिया गया है। वैसे जो इसका साइंटिफिक नाम है वो आपका है होमो लॉन्गी, तो ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा विंडोज़ 11 के को लॉन्च किया गया, तो विंडोज़ 1 जो हमारा था ये कब लॉन्च किया गया था? तो सबसे पहली बार 1985 में विंडोज़ 1 लॉन्च किया गया था। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। और आपसे पूछा जा सकता है कि इसके पहले वाला जो विंडो था यानी कि विंडो 10 वो कब लॉन्च हुआ था? तो वो हमारा 2015 में लॉन्च हुआ था। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में डीआरडीओ के द्वारा किस राज्य में पिनाका रॉकेट के उन्नत संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? अब परीक्षण की बात हुई है तो 100 में से 90 आपका उत्तर क्या होगा? उड़ीसा। तो ऑप्शन यहाँ पर भी उड़ीसा ही हो जाएगा करेक्ट। तो उड़ीसा में आपको मिलेगा इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज, जहां से इसका परीक्षण किया गया। पिनाका रॉकेट सिस्टम के बारे में ध्यान रखिएगा कि इसमें एक साथ आप कई मिस, अ, कई रॉकेट को, कई मिसाइल को फायर कर सकते हैं और रेंज इसकी है 45 किलोमीटर।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में घोषित स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में कौन सा शहर आपका शीर्ष पर रहा है? तो शीर्ष पर हमारे दो शहर रहे हैं, एक तो है मध्य प्रदेश का इंदौर, दूसरा है गुजरात का सूरत। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाए, डी हो जाएगा करेक्ट। और राज्यों में अगर आपसे पूछा जाता है तो राज्यों में है हमारा उत्तर प्रदेश, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष तक भारत के पहले स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत को कमीशन किया जाएगा? आईएनएस विक्रांत की बात करते हैं तो इसका जो निर्माण है वो कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। और अभी हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, उनके द्वारा ये घोषणा की गई कि 2022 तक हम लोग इसको कर देंगे कमीशन। वर्तमान में हमारे पास में सिर्फ एक ही एयरक्राफ्ट कैरियर है और उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य, लेकिन वह हमारे भारत में निर्मित नहीं है, उसको बनाया था रसिया ने, तो रसिया से उसको हमने खरीदा था। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किसे अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है सुरेश एन पटेल की। तो सुरेश एन पटेल जो कि हमारे अभी तक सतर्कता आयुक्त थे और अब ये यहाँ पर हमारे अंतरिम केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बन गए हैं, क्योंकि यहाँ पर जो संजय कोठारी साहब थे वे हो गए हैं सेवानिवृत्त। तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा निर्यातक रहा है? तो सबसे ज़्यादा हम लोग चीज़ें बेचते हैं अमेरिका को, दूसरे नंबर पर हम बेचते हैं चाइना को। तो ये आपको ध्यान रखना है कि चाइना ने अब यूएई को पीछे छोड़ दिया है और ये आ गया है दूसरे स्थान पर। अगला प्रश्न है कि किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा 10 राज्यों के लिए लिडार आधारित वन सर्वे को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है हमारे वन पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री यानी कि प्रकाश जावड़ेकर ने। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा करेक्ट। तो लिडार का मतलब होता है लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। इसके माध्यम से जो हमारे वन क्षेत्र हैं उनका थ्री डी मैपिंग तैयार किया जाता है और इसकी योजना है कि 26 राज्यों में हम ये सर्वे करवाएंगे। तो अभी आपके 10 राज्यों के लिए इसे लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न है कि साजन प्रकाश ने ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई किया है, ये आपके किस खेल से संबंधित हैं? तो ध्यान रखेंगे ओलंपिक के इतिहास में ये पहले आपके स्विमर हैं जो कि भारत की तरफ से क्वालिफाई किए हैं। ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, ओलंपिक में स्विमर की बात हुई है तो ध्यान रखिएगा माइकल फेल्प्स ये भी आपके स्विमर ही हैं, कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के, सॉरी अमेरिका के स्विमर हैं, यूएसए के, और इनके नाम पर ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत कैटेगरी में सबसे ज़्यादा पदक का रिकॉर्ड है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा किस राज्य में जैन गार्डन का उद्घाटन किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है वो अभी आपके हुआ है गुजरात राज्य में। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो पीएम मोदी ने जैन गार्डन और कैजान अकादमी का उद्घाटन किया है। भारत के किस खिलाड़ी ने जुडोका खेल में टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है? तो इनका यहाँ पर नाम है सुशीला देवी। क्या नाम है? सुशीला देवी। तो बी हो जाएगा करेक्ट। और इन्होंने जुडोका खेल में भारत के लिए क्वालिफाई किया है।
अगला प्रश्न है कि भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं इनका मासिक वेतन कितना होता है? तो ये आपका होता है 5 लाख। राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं उनका 3.5 लाख होता है और राष्ट्रपति का सबसे ज़्यादा होता है जो कि है 5 लाख रुपए। अगला प्रश्न है कि आर के सब्रवाल को किस देश के द्वारा the order of polar star पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार इनको दिया है मंगोलिया ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में प्रकाशित पुस्तक fiercely female the Dutee Chand story के लेखक कौन है? इस पुस्तक को लिखा है सुदीप मिश्रा ने। किसने? सुदीप मिश्रा ने। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं ये पुस्तक है जो कि यहाँ पर दूती चंद के ऊपर आधारित है, तो इसे लिखा है संदीप मिश्रा ने। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में डीआरडीओ के द्वारा अग्नि प्राइम मिसाइल का परीक्षण किया गया, तो ये हमारे किस प्रकार की मिसाइल है? तो ये आपकी सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है और ये आपकी 1000 से लेकर के 2000 की रेंज के बीच में टारगेट को हिट कर सकती है और ये हमारी एक बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस खिलाड़ी ने पुरुष श्रेणी में जो सबसा सर्वाधिक व्यक्तिगत गोल का रिकॉर्ड है इसकी बराबरी कर ली है? तो इसकी बराबरी की है क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने। पुर्तगाल के ये खिलाड़ी हैं। ईरान के हैं अली देई, जिनके नाम पर सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गोल का रिकॉर्ड था और अब उसकी बराबरी कर ली है यहाँ पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने। रेबीज से मुक्त होने वाला हमारे देश का पहला राज्य कौन बना है? तो पहला राज्य बन गया है गोवा। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो गोवा के सीएम प्रमोद सावंत ने यह घोषणा की कि 2018 के बाद में हमारे यहाँ पर कोई भी रेबीज का मामला नहीं आया है। प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो दिवस है इसे हम लोग मनाते हैं हर साल 29 जून को। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो हमारे देश में जो सांख्यिकी के जनक के रूप में जाने जाते हैं, नाम उनका है पीसी महालनोबिस। जो हमारी दूसरी पंचवर्षीय योजना थी वो भी आपके पीसी महालनोबिस मॉडल के ऊपर ही आधारित थी और इन्हीं के जन्म दिवस को चिन्हित करने के लिए 29 जून को हम लोग राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं। तो ए हो जाएगा आपका करेक्ट। अच्छा, विषय भी ध्यान रखेंगे तो इस बार का विषय है एस डी जी टू। हालांकि ये बड़ा है लेकिन आप ये ध्यान रखिएगा कि जीरो हंगर इस बार का विषय है। अगला प्रश्न है कि किस महिला खिलाड़ी ने तीरंदाजी विश्व कप स्टेज थ्री में स्वर्ण पदक जीता है? तो यहाँ पर इसे जीत लिया है दीपिका कुमारी ने। किसने? दीपिका कुमारी ने जीता। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। फ्रांस में इसका आयोजन किया गया और एक ही दिन में इन्होंने तीन स्वर्ण पदक जीत लिए। झारखंड राज्य की ये खिलाड़ी हैं और ये आपकी रैंकिंग में भी आ गई हैं शीर्ष पर। अगला प्रश्न है कि केंद्रीय जांच ब्यूरो के नए विशेष निदेशक के पद पर किसको नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है प्रवीण सिन्हा की। अभी आपको याद रखना है कि सीबीआई के जो हमारे नए महानिदेशक बने हैं उनका नाम सुबोध जायसवाल है और उसके बाद में जो विशेष निदेशक का पद होता है उसके ऊपर प्रवीण सिन्हा की नियुक्ति हुई है। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में एफएटीएफ के द्वारा किस देश को ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया है? तो ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया यहाँ पर घाना को। किसे? घाना को बाहर किया गया। माल्टा को यहाँ पर ऐड किया गया है। पाकिस्तान और इसके साथ साथ फिलीपींस, हैती और दक्षिण सूडान को ग्रे लिस्ट में यहाँ पर बरकरार रखा गया है। एफएटीएफ की बात करते हैं तो उन्नीस सौ नवासी में स्थापना हुई थी। फ्रांस की राजधानी पेरिस में आपको हेडक्वार्टर मिलेगा और सदस्य देशों की संख्या यहाँ पर है 39। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस देश के द्वारा जो विश्व का सबसे बड़ा बैहेतिन हाइड्रो पावर स्टेशन है इसको लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च कर दिया है चाइना ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो टोटल इसकी जो क्षमता होगी वह 16 मिलियन किलोवाट होगी और इसे चाइना के द्वारा बनाया गया है जिनसा नदी पर, जो कि यांगजी नदी का ऊपरी सेक्शन है। तो ध्यान रखिएगा जुलाई 2022 से ये आपका चलना शुरू हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य की सरकार ने साल्ट कार्यक्रम को लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया है आंध्र प्रदेश की सरकार ने। बी हो जाएगा करेक्ट। साल्ट का पूरा नाम है सपोर्टिंग आंध्राज लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन और इसके लिए विश्व बैंक आंध्र प्रदेश की सरकार को देगा 250 मिलियन डॉलर का ऋण भी। आखिरी प्रश्न है कि किस राज्य के लेटिकू अंगूर को यूएई को निर्यात किया गया है? तो ये जो आपका अंगूर है ये आपके असम राज्य में होता है। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो चाहे आपसे लेटिकू अंगूर पूछा जाए या फिर बर्मा अंगूर पूछा जाए, इन्हीं को अभी निर्यात किया गया है यूएई को। और अभी मैंने आपको बताया था कि गुजरात में जो आपका कमलम होता है उसका भी निर्यात किया है महाराष्ट्र ने। तो महाराष्ट्र और गुजरात में आपका कमलम नाम का ड्रैगन फ्रूट उत्पादित किया जाता है और उसका भी निर्यात यूएई के हुआ है। जरदालू नाम का जो आम है हमारे बिहार में, उस आम को अभी निर्यात किया गया है यूके को, ये भी ध्यान रखेंगे। अच्छा, हमारे यहाँ पर एक होता है मियाजाकी आम, ठीक है, अभी आपके मध्य प्रदेश में उगाया गया है। तो आप जरा बताइए मूल ओरिजिन इसका कौन सा देश है, यानी कि जो मियाजाकी आम है ये आपके किस देश में मिलता है, तो इसके बारे में आप नीचे कमेंट में बताइएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तो पीडीएफ मैंने आपको दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड करिएगा और उसके बाद में इसको 3 से 4 बार अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।